नमस्कार, आप देख रहे हैं यूपी खबर 24 मैं हूँ आपके साथ हर्षिता मिश्रा। आइए नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबर पर। फारुख अब्दुल्ला ने द कश्मीर फाइल्स को प्रोपेगेंडा बताया, कहा हमारे प्रति नफरत फैलाने के लिए टैक्स फ्री की है फिल्म। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारुख अब्दुल्ला ने द कश्मीर फाइल्स पर एक बयान में कहा कि सरकार इस फिल्म के जरिए हमारे प्रति लोगों में नफरत फैलाना चाहती है। फारुख अब्दुल्ला ने साफ कहा कि इस फिल्म को केवल इसलिए टैक्स फ्री किया जा रहा है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस फिल्म को देखें और हमसे नफरत करें। फारुख अब्दुल्ला ने सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार साजिश कर लोगों के मन में हमारे प्रति नफरत पैदा करना चाहती है। उन्होंने कहा कि सरकार चाहती है कि हम पुलिसकर्मी और फौजी इस फिल्म को देखें और हमारे लिए उसके मन में नफरत पैदा हो जाए, ठीक उसी तरह जैसे जर्मनी में हिटलर और गोएबल्स ने मिलकर किया था, जिसके चलते 60 लाख यहूदियों को इसकी कीमत चुकानी पड़ी थी। उन्होंने आगे कहा कि पता नहीं अब हम में से कितने लोगों को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। फारुख अब्दुल्ला ने कश्मीर फाइल्स को एक प्रोपेगेंडा फिल्म करार दिया। उन्होंने कहा कि इस फिल्म में इस घटना को दिखाया जिससे राज्य का हर नागरिक प्रभावित हुआ है, फिर चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान या किसी और जात का। उन्होंने आगे कहा कि मैं आज भी अगर उस दौर को देखता हूं तो मेरा दिल खून के आंसू रोता है। मेरे साथ पार्टी के विधायकों और कार्यकर्ताओं ने पेड़ों पर लटकी लाश के टुकड़ों को उतारा है। फारूक ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि कुछ सरकार उसे घटना से राजनीतिक लाभ उठाना चाहती है। फारूक ने कहा कि मुसलमानों, सिखों के साथ हुई हिंसा की घटनाओं का भी सच सामने लाया जाए।
वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें।